हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। बच्चों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे मिशन बुनियाद की मैथ्स की वर्कशीट जो कि डे 45 एंड 46 के लिए है। तो चलिए इस वर्कशीट को हम स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन में हमसे पूछा हुआ है, नीचे दिए गए अंकों से संख्या बनाएँ। और इसका फर्स्ट पार्ट है पाँच और तीन से बनने वाली संख्या। तो बच्चों, पाँच और तीन से जो संख्या बनेगी वो तो है फिफ्टी थ्री या फिर थर्टी फाइव। तो ये दोनों ही संख्याएँ बन सकती हैं। अगला पार्ट है पाँच और तीन से बनने वाली संख्याओं में, यानी कि फिफ्टी थ्री और थर्टी फाइव में पाँच का स्थानीय मान बताना है। तो बच्चों, अगर फिफ्टी थ्री में देखें तो पाँच का स्थानीय मान है पचास और अगर हम थर्टी फाइव में देखें तो पाँच का स्थानीय मान है पाँच, ठीक है। अगले पार्ट में हमसे पूछा है कि आठ और सात से बनने वाली संख्याएँ, तो ये हैं एटी सेवन एंड सेवेंटी एट। अब इन्हीं संख्याओं से बनने, इन्हीं अंकों से बनने वाली संख्याओं में हमें सात का स्थानीय मान बताना है। तो 87 में सात का स्थानीय मान सात ही रहेगा, लेकिन 78 में ये आ जाएगा 70 यानी कि 70। अब दो और नौ से बनने वाली संख्याएँ हमें लिखनी है। तो पहली संख्या आ जाएगी 29 और दूसरी संख्या है 92, ठीक है। और इसके बाद पूछा है दो और नौ से बनने वाली संख्याओं में नौ का स्थानीय मान। तो देखिए 29 में नौ का स्थानीय मान है नौ और 92 में नौ का स्थानीय मान है नब्बे, ठीक है। अब एक और आठ से बनने वाली संख्या, पहली संख्या हो जाएगी अट्ठारह और दूसरी संख्या आ जाएगी 81 यानी कि इक्यासी। और अगर हमें इसमें एक का स्थानीय मान बताना है तो 18 में एक का स्थानीय मान आ जाएगा 10 और इक्यासी में एक का स्थानीय मान आ जाएगा एक, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट हो गया। अब देखो दूसरा प्रश्न हम हल करते हैं। इसमें हमसे पूछा है स्थानीय मान ज्ञात करें। 58 में 8 का स्थानीय मान 8 ही रहेगा, 48 में 4 का स्थानीय मान आ जाएगा 40, 78 में 7 का स्थानीय मान आ जाएगा 70 और 95 में 9 का स्थानीय मान आ जाएगा 90। तो दूसरा प्रश्न भी हल हो गया। चलिए तीसरा प्रश्न देखते हैं। तीसरे प्रश्न में हमसे पूछा हुआ है कि दी गई आकृतियों के नाम लिखें। तो नीचे तीन आकृतियां दे रखी हैं और इन तीनों के नाम लिखने हैं। तो बच्चों देखो, जो पहली आकृति है इसकी चार भुजाएं हैं और चारों बराबर हैं, तो इस आकृति का नाम है वर्ग।
जो दूसरी आकृति है, इसमें तीन भुजाएँ हैं और तीन भुजाओं की बंद आकृति को हम कहते हैं त्रिभुज। ठीक है? और चौथी में चार भुजाएँ हैं, लेकिन ये भुजा इसके बराबर है और ये वाली भुजा इसके बराबर है। यानी जब आमने सामने की भुजाएँ बराबर होती हैं तो ऐसी आकृति को हम कहते हैं आयत। ठीक है? तो तीनों के नाम आपको कंफर्म हो गए। चलिए चौथा प्रश्न देखते हैं। नीचे हमें दो आकृतियाँ दे रखी हैं और प्रश्न में कहा हुआ है कि इन दी गई आकृतियों के चारों ओर का कुल माप यानी कि परिमाप ज्ञात कीजिए। यानी इनकी चारों भुजाओं का जो माप है उसको जोड़ना है और उत्तर हमें लिखना है। तो देखिए, अगर ये पाँच सेंटीमीटर है, ये भी पाँच सेंटीमीटर है तो ये भी पाँच ही होना चाहिए और ये वाला भी पाँच होगा। अब अगर हम चारों को जोड़ देते हैं, पाँच जमा पाँच आ जाएगा दस दस जमा पाँच आ जाएगा पंद्रह पंद्रह जमा पाँच आ जाएगा बीस, यानी उत्तर आ जाएगा बीस सेंटीमीटर। यानी पहली आकृति का परिमाप है बीस सेंटीमीटर। अगली आकृति देखें तो ये पाँच है तो ये वाली भुजा भी पाँच होनी चाहिए और ये सात है तो ये वाली भुजा भी सात सेंटीमीटर होगी। अब इनको जोड़ना शुरू करते हैं। पाँच जमा में सात आ जाएगा बारह बारह जमा में पाँच आ जाएगा सत्रह और सत्रह जमा में सात कितना आ जाएगा बच्चों? तो सत्रह जमा में सात आ जाएगा चौबीस। तो चौबीस सेंटीमीटर दूसरी आकृति का परिमाप है, ठीक है। अब देखिए पांचवें प्रश्न में हमसे पूछा हुआ है कि सीमा ने पैंतीस रुपए की नमकीन और पच्चीस रुपए के बिस्किट खरीदे, तो बताइए कि सीमा ने कितने रुपए खर्च किए। तो देखिए सीमा ने पैंतीस रुपए खर्च किए हैं नमकीन खरीदने में और पच्चीस रुपए खर्च किए हैं बिस्किट खरीदने में। इन दोनों को हम जोड़ देते हैं। पाँच जमा में पाँच आ जाएगा दस, ज़ीरो और एक यहाँ पे, तीन जमा में दो पाँच और एक और जोड़ेंगे छः, यानी कि साठ रुपये टोटल खर्च किए हैं सीमा ने। अब हमारा छठा यानी कि लास्ट क्वेश्चन है, अमित ने पैंसठ आम में से उनतीस आम बेच दिए, तो बताइए अब अमित के पास कितने आम बच गए। तो हम क्या करेंगे, पैंसठ में से उनतीस को घटा देंगे। अब बच्चों देखो पाँच में से हम नौ को तो नहीं घटा सकते हैं क्योंकि नौ बड़ी संख्या है, तो यहाँ पे हासिल लेंगे, ये पंद्रह बन जाएगा। पंद्रह में से जब नौ घटाएंगे तो बचेगा छः। अब इस छः में से क्योंकि हम एक हासिल ले जा चुके हैं तो ये बचेगा पाँच, और पाँच में से दो घटाएंगे तो बचेगा तीन, यानी उत्तर आ जाएगा थर्टी सिक्स, छत्तीस आम अब बचे हुए हैं अमित के पास। ठीक है बच्चों, तो ये थी आज की हमारी मैथ्स की वर्कशीट एंड I hope आप सभी को ये वर्कशीट बहुत ही अच्छे से समझ में आई होगी। और बच्चों अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.